जिनके शनि ग्रह बारहवें घर में बैठे हैं वो जीवन में किस तरह का प्रभाव डालेंगे, आज उस विषय में बहुत विस्तार से बात करेंगे। साथ के साथ दर्शकों, कुछ सावधानियां भी बताने वाला हूं जो बहुत ज्यादा जरूरी हैं, यानी अति आवश्यक। क्यों? क्योंकि कहीं ऐसा ना हो जाए कि शनि कारावास करा दें। लेकिन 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 ये मत सोचिए कि क्या शनि सबको कारावास कराएंगे बारहवें घर में, ऐसा होगा क्या और बचने के लिए क्या करना है। साथ ही शनि आपकी नेचर पर खास क्या प्रभाव डालेंगे, परिवार, समाज और रिश्तेदारों में आपको क्या नुकसान देंगे और फायदा भी क्या देंगे, ये बात सारी चीजों के साथ बहुत विस्तार में बताऊंगा दर्शकों। वीडियो बिना स्किप करे पूरी देखिएगा और जैसा मैंने कहा सावधानी आखिरी में जरूर बताता हूं, तो इसलिए आखिरी तक वीडियो देखनी है दर्शकों। मैं Astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं दर्शकों। तो अगर शनि देव आपके ट्वेल्थ हाउस में बैठे हैं तो सबसे पहले आपके जीवन पे ऐसी क्या चीज होगी जिस पर वो सबसे ज्यादा असर करेंगे। उसमें रेलिवेंट और इंपॉर्टेंट चीज है हमारा शरीर, तन। अगर शनि बारहवें में हैं, हो ही नहीं सकता दर्शकों ऐसा कि तन पर किसी तरह का घात ना लगाएं। अब घात का मतलब आघात भी हो सकता है, घात का मतलब शरीर पर कोई चोट भी हो सकती है, घात का मतलब शरीर के अंगों में थोड़ा सा विकार भी हो सकता है। पर लेकिन परंतु शुरुआत में ही ऐसी बात सुन के मन में एक भय उत्पन्न हो जाता है कि अरे अरे अगर शरीर पे फर्क पड़ा तो काम कैसे करेंगे। यही तो कमाल है शनि ग्रह का। यहाँ पर शनि ग्रह आप पर प्रभाव तो डालेंगे शरीर के ऊपर, लेकिन आपकी जिंदगी को नहीं रोकेंगे तन के कारण। यानी तन प्रभावित होगा लेकिन कार्य प्रभावित नहीं होगा। इसलिए घबराइए नहीं, जो स्थितियां आएंगी बारहवें घर के शनि के कारण आपके शरीर पर, आपके तन पर, वो आपके जीवन को रोक कर नहीं बैठेंगी। हाँ, ये रोग, ये परेशानी पता आपको ही होगा, सारी दुनिया को नहीं पता होगा। देखने में लोगों को लगेगा कि सब संतुलित है, पर आपके शरीर में क्या चल रहा है ये या तो आप जानते हैं या फिर हम ज्योतिषी अपनी नजर से जानते हैं कि आप किस कष्ट को किस तरह से झेल रहे हैं। लेकिन एक बार फिर बताना चाहूंगा कि काम नहीं रुकेगा, कार्य क्षेत्र के अंदर आपका शरीर बीच में नहीं आएगा, तो इसीलिए बस वो कष्ट झेलना है, कार्य क्षेत्र पर प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब दर्शकों एक एक करके बात बताता हूं कि हमारे आसपास के लोगों पर शनि ग्रह कैसा प्रभाव डालेंगे अगर बारहवें घर में हैं तो। सबसे पहले बात करते हैं आपके रिश्तेदारों की, क्योंकि पैदा होते ही आपको वो गिफ्ट में मिलते हैं। यानी बारहवें घर के शनि आपके जीवन में रिश्तेदारों का बड़ा योगदान रखते हैं। अब आप कहेंगे योगदान कैसा आचार्य जी? योगदान ऐसा कि आपके रिश्तेदारों को आपकी जिंदगी में कुछ ज्यादा ही इंटरेस्ट है, उन्हें हर पल जानना है कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आप क्या करने वाले हैं, और साथ के साथ आपकी जिंदगी के डिसीजंस को भी कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। आपके परिवार के लोगों को आपके विषय में ऐसी ऐसी बातें करते हैं जैसे आपको कुछ आता ही नहीं है। और बारहवें घर के शनि आपके रिश्तेदारों को थोड़ा हवा में उठा के रखते हैं। क्यों? क्योंकि वो आपके घर वालों से जो बातें करते हैं कभी-कभी आपके घर वाले सुन भी लेते हैं। आप सुने या ना सुने, लेकिन प्रभावित तो जरूर करते हैं, मानसिक तौर पर आपको परेशान भी करते हैं कि ये रोज रोज मेरे घर में, मेरी लाइफ में इंटरफेयर करते क्यों हैं रिश्तेदार? क्योंकि बारहवें घर में शनि है आपकी कुंडली में, तो वो रिश्तेदार आपको प्रभावित करेंगे और दिक्कत भी करेंगे। और कमाल की बात बताऊं दर्शकों, सिर्फ जबानी दिक्कतें हैं और कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप उनकी तरफ से अपना दिमाग हटा लो तो वो सिर्फ बोलते रह जाएंगे, आप अपनी जिंदगी में आगे बढ़ सकते हैं। अब आगे बढ़ने की बात कर रहा हूं तो थोड़ी सी एक बात और बताऊंगा दर्शकों कि जिंदगी के शुरुआती दौर में जब आप काम धंधा शुरू करते हैं, आप कार्य क्षेत्र में आते हैं या अपनी लाइफ का अनुभव लेते हैं, तो बारहवें घर के शनि आपको क्या सिखाते हैं? दर्शकों, शुरुआत में बहुत दिक्कत देते हैं। ये शुरुआत क्या रही? यानी जीवन का वो हिस्सा जिसमें हो सकता है कि आपके सहयोगी गण, आपके मित्रगण, आपके जानने वाले बहुत जल्दी सेटल हो गए हैं और आप संघर्ष कर रहे हैं। ऐसे विषय में आपको लगेगा कि वो लोग तो बहुत आगे निकल गए, शायद हमारी जिंदगी में कुछ होना नहीं है। लेकिन बारहवें घर के शनि शुरुआत में जितना परेशानी दे रहे हैं ना, बाद में यानी मिडल एज में जाके आप उतना ही शांति से अपने अनुभव अनुसार, अपने ज्ञान अनुसार बैठ के कमाओगे। आपको विश्वास नहीं होगा मेरी बातों पर दर्शकों, क्योंकि आज जो स्ट्रगल कर रहे हैं ना, वो मेरे दर्शकगण जरूर परेशान हो रहे होंगे। वो बात अलग है, दशाओं का बहुत इंपॉर्टेंट योग होता है, लेकिन फिर भी बारहवें घर के शनि आपको जिंदगी में पहले संघर्ष कराते हैं, एक्सपीरियंस देते हैं, शनि शनि ज्ञान बढ़ाते हैं और फिर आपको डेफिनेटली, जी हाँ डेफिनेटली आगे चल के संपन्नता देते हैं, जिससे कि आप आसानी से अपने घर में रह सकें। अच्छा दर्शकों, अपने घर की बात आई तो एक दिमाग में विचार आया है जो जरूर बताना चाहूंगा बारहवें घर के शनि के लिए, कि आपका अपना घर जो होगा, जिसमें आप रहेंगे, यानी आपका मालिकाना घर, उस घर को सोच समझ कर छोड़ना कभी भी, क्योंकि अगर आपने अपना घर छोड़ के कहीं दूसरी जगह जाके रहे तो आपका वो घर बिकने की कगार पर आ जाएगा।
बहुत कोशिश के बावजूद भी आप उस घर को रोक या रख नहीं पाओगे। या तो भाई अपनी इन्वेस्टमेंट ही चेंज कर लेना कि वो घर बेच के दूसरा घर ले लेना। पर अगर आपने सोचा कि हम ये घर भी रख लेंगे, नया और घर खरीद लेंगे, थोड़ी सी परेशानी आएगी। क्यों? क्योंकि शनि ग्रह कहते हैं जहां आप वहां हम, आपके साथ साथ चलेंगे। तो इसीलिए वो जो पुराना घर था ना जिसमें आप रह रहे थे ना, वो बिकेगा और अवश्य बिकेगा अगर आप उसे छोड़ गए तो। साथ ही जब घर परिवार की बात कर रहा हूं तो आपके संतान पक्ष की एक छोटी सी बात बताता हूं बारहवें घर के शनि की, कि आप लोगों के पास संतान की संख्या बहुत अधिक नहीं होती जिनके बारहवें घर में शनि होते हैं, क्योंकि आप काफी संवेदनशील होते हैं और अपनी जिम्मेदारियां पूरी करते हैं। मैंने बारहवें घर के शनि वालों को अपनी संतान के प्रति जिम्मेदारियां अधूरी छोड़े बहुत कम देखा है, लेकिन आप इसी संवेदनशीलता के कारण इतने अधिक चिंतित हो जाते हैं कि अपने शरीर पर बीमारी और रोग थोड़ा बढ़ा लेते हैं। इसलिए बता रहा हूं कि आपके भाग्य से आपके संतान का भी भाग्य अच्छा उभरेगा, क्योंकि आपका बारहवें घर में शनि है। साथ ही दर्शकों एक बात और कि आपको किसके साथ रहना पसंद लगता है, यानी किसके साथ रहना सबसे ज्यादा अच्छा लगता है, किसके साथ घूमना फिरना बहुत पसंद है, कौन है जिसकी कंपनी आपको सबसे ज्यादा लुभाती है। आश्चर्यचकित मत होइएगा, वो है आप स्वयं, यानी स्वयं आप, यानी आप खुद। आपको अपनी कंपनी बहुत अच्छी लगती है। यंग एज में ही अकेले चुपचाप कुछ समय बिताना बड़ा पसंद था, और तो और मित्रों को भी साथ में रखते तो हो, लेकिन अकेले स्वयं के साथ उभरना अच्छा लगता है। अब ये अकेले रहने के कारण क्या हमारे काम धंधे पर, हमारे कार्य क्षेत्र पर कुछ प्रभाव पड़ेगा दर्शकों? इसका एक बड़ा ही निर्धारित वे में आपको एक बात बताता हूं दर्शकगण, कि जब आप यंग एज में हो तो यंग एज क्या मतलब? यंग एज मतलब जैसे 20 से लेके 30 की उम्र, इस उम्र के अंदर ना आप जो अनुभव लेते हो, कार्य क्षेत्र करते हो, ऐसे में अक्सर मैंने बारहवें घर के शनि के साथ देखा है कि आप घर से दूर रहकर काम करना पसंद करते हैं, घर से बाहर रहकर काम करना पसंद करते हैं। और तो और अगर आपने अपने घर के अंदर कोई कार्य शुरू किया तो थोड़ा उसमें स्ट्रगल अधिक होता है। इसलिए कभी-कभी मैं शुरुआती दौर में परामर्श देता हूं कि घर के बाहर ज्यादा समय बिताइए अपने कार्य क्षेत्र के अनुसार। बाद में रात को घर ही आना है, लेकिन काम का समय बाहर ज्यादा व्यतीत होगा। अब यहाँ पर कुछ लोग कहेंगे कि क्या पुरुष और स्त्री दोनों के लिए ये बात एक जैसी है? सिर्फ बारहवें घर के शनि हैं जो यहाँ पर थोड़ा सा इस बात को परिवर्तित करते हैं। किस तरह से परिवर्तित करते हैं?
पुरुषों के लिए तो मैं खास तौर पर यह कहता ही हूं कि जीवन के शुरुआती दौर में आप घर के बाहर ज्यादा काम कीजिए, घर में काम कम खोलिए। और स्त्री पक्ष के लिए कहता हूं कि जब तक आपका विवाह नहीं होता, जिस घर में आप पैदा हुए हैं उस घर में आपका काम नहीं चल पाएगा। आप बाहर खूब काम कीजिए, खूब जॉब कीजिए, अपना काम भी कीजिए, कंसल्टेंसीज भी कर सकते हैं, लेकिन अगर घर के साथ जुड़ के व्यापार किया तो शनि ग्रह यहाँ थोड़ा सा परेशान ज्यादा करते हैं। वहीं पर अगर आप घर के बाहर जा रही हैं, खूब कार्य कर रही हैं, आपको समय भी नहीं मिलेगा घर पर समय देने का, और ये बात यहाँ पर बारहवें घर के शनि के लिए अच्छी भी है। लेकिन विवाह के पश्चात स्त्री पक्ष के लिए यहाँ पर थोड़ा परिवर्तन आता है, और जो परिवर्तन आता है ना, वो मैं हिंदू परंपराओं के अनुसार नहीं कह रहा कि आप विवाह करके कहीं और जा रही हैं, वो मैं इसलिए कह रहा हूं दर्शकगण क्योंकि शनि बारहवें घर में ये परिवर्तन देते हैं कि अभी तक जो आप घर के बाहर रह के काम करते थे ना, वही काम आप घर के साथ कनेक्ट करके, ऑफिस कनेक्ट करके अपने घर पे भी कर सकती हैं और बाहर भी कर सकती हैं। यानी एक अपॉर्चुनिटी ओपन हो जाती है बारहवें घर के शनि में शादी के बाद स्त्री पक्ष के लिए। पुरुष पक्ष के लिए अभी भी ये कहानी है कि घूमते रहो, चक्कर लगाते रहो, बैठने को नहीं मिलेगा। बैठने की कोशिश करी तो शनिदेव कुर्सी खींच लेंगे और आपको दौड़ भाग करनी ही पड़ेगी। तो ये थोड़ा सा अंतर दोनों के कार्य क्षेत्र में आता है। अच्छा, कार्य क्षेत्र के बारे में बात कर रहा हूं तो हाथों हाथ ये और डिस्कस कर लूं कि किस तरह के कार्य क्षेत्र में बारहवें घर के शनि हमें राह दिखाते हैं। उसमें एक साधारण, सिंपल और सीधी बात बताऊंगा दर्शकों। बारहवें घर के शनि आपको पॉलिटिशियन भी बना सकते हैं, बैरिस्टर भी बना सकते हैं, लॉयर भी बना सकते हैं, डॉक्टर भी बना सकते हैं, लेक्चरर भी बना सकते हैं, पर सब में एक कॉमन बात है, आप सीधा लोगों से जुड़ेंगे। आपको डेस्क जॉब से ज्यादा, डेस्क जॉब मतलब जहां पर आप फेस टू फेस डीलिंग ना करते हो, उससे ज्यादा आपको ऐसा कार्य प्रभावित करेगा जो पब्लिक से काम करना हो। तो अगर बारहवें घर में शनि है ना, तो ऐसा कार्य बहुत ज्यादा आपको सूट करता है। अब इसी में भी एक एक्सेप्शन है, यानी एक ऐसी बात जो बिल्कुल विपरीत चली जाती है। ऐसा क्यों है अभी बताता हूं दर्शकों, लेकिन उससे पहले एक महत्वपूर्ण सूचना जरूर दूंगा कि अगर आप ये देखना चाहते हैं कि शनि अन्य घरों में बैठकर किस तरह का फल दे रहे हैं, अनुभव दे रहे हैं, ज्ञान दे रहे हैं, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके प्लेलिस्ट पे क्लिक कर सकते हैं। ऐसी एक प्लेलिस्ट दिखेगी जिसमें आपको नजर आएगा कि शनि कौन-कौन से घरों में कैसा रिजल्ट दे रहे हैं। अपने अनुसार चुनिए, देखिए और एंजॉय कीजिए। साथ ही अगर आप ये देखना चाहते हैं कि मंगल ग्रह बारह घरों में कैसा फल दे रहे हैं, या सूर्य के भविष्य फल, या फिर गुरु ग्रह के भविष्य फल, बुध, केतु। कहने का तात्पर्य ये कि सभी ग्रह भाव में बैठकर कैसा फल देते हैं, इन सब की वीडियोस हैं, सबकी प्लेलिस्ट हैं। सिर्फ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और प्लेलिस्ट पर क्लिक करना है और फिर वहां पर वीडियो देख के लाइक जरूर करना है और यहां पर भी वीडियो लाइक जरूर करना है दर्शकों। तो अब बात करते हैं उस विषय में जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले कही थी कि कुछ बातें एक्सेप्शनल हैं आपके अंदर, यानी पब्लिक डीलिंग की बात तो है, लेकिन ये पब्लिक डीलिंग का रूप स्वरूप कभी-कभी बहुत ज्यादा बदल जाता है। ऐसा इसलिए दर्शकों कि शनि बारहवें घर में आपको एक अजीब तरह की एकाकीपन देते हैं, अकेला। जैसे मैंने कहा ना, आपको अपनी कंपनी अच्छी लगती है, ठीक वैसे ही कभी-कभी मैं आपसे कहता हूं कि आप सरकारी गवर्नमेंट जॉब की सीक्रेट सर्विसेज में चले जाइए। क्यों सीक्रेट सर्विसेज में चले जाइए? क्योंकि दर्शकों, आप जिस तरह से चीजों का अनुभव लेते हैं, चुपचाप बैक गेट से किसी को देखते हैं, समझते हैं, उसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन करते हैं, वो बात कहीं और जमती नहीं है। शनि ये एक्सपीरियंस आपको बड़े चुपचाप दे जाते हैं बिना बताए। और तो और आपको जब अपनी कंपनी पसंद है तो आपको अकेले में रह के किसी को जज करना, समझना भी बहुत पसंद है। आप रिसर्च वर्क बहुत अच्छा करते हो, हर चीज की गहराई में उतर के उसको रिसर्च करते हो और सीक्रेटली करते हो, सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसलिए सीक्रेट सर्विसेज। अब यहीं पर इसलिए एक बात और बताता हूं दर्शकों, और बड़ी रोचक बात है ये कि अगर कोई ये जानता है या ये सोचता है कि वो आपको जानता है, तो सही बताऊं दर्शकों, वो आपको बिल्कुल नहीं जानता। क्यों नहीं जानता? क्योंकि मैंने बोला ना, अपनी कंपनी पसंद है, सीक्रेट सोच रखते हो, और तो और आप हमेशा लोगों से एक सलाह देते रहते हो कि मेरे बारे में ज्यादा डिसाइड करके मत बैठ जाना, क्योंकि मैं अपनी पर्सनैलिटी बदलता या बदलती रहती हूं। ऐसा मैंने इसलिए बोला दर्शकों कि अगर कोई कहे ना कि हम तो इस व्यक्ति को बहुत ज्यादा जानते हैं, बहुत सालों से जानते हैं, बहुत वर्षों से जानते हैं, दर्शकगण वो कितना ही वर्षों से जानते हो फिर भी आपको नहीं जान पाए। क्यों? क्योंकि आप अपने मन की बात किसी से कहते ही नहीं हैं। आप सबके साथ अलग-अलग व्यवहार करते हैं और वो अलग-अलग व्यवहार का हल क्या है या कैसे करते हैं वो अभी बताता हूं। पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो सावधानी के रूप में मैं जरूर बताऊंगा इस वीडियो में भी, और मैं हर वीडियो में सावधानी अवश्य बताता हूं, वो ये दर्शकों कि कहीं बारहवें घर के शनि आपको जेल ना पहुंचा दें, कारावास ना करा दें। सावधानी रखिएगा, पर किस बात की सावधानी? एक ही सावधानी रखनी है दर्शकों, वो ये कि आपको किसी के लिए सिग्नेचर नहीं करने हैं, किसी के लिए सिक्योरिटी नहीं देनी है, किसी का साथ निभाने के चक्कर में, उसकी हेल्प करने के चक्कर में पेपर वर्क में मत फंस जाना।
करोगे सिविल डील, बन जाएगी क्रिमिनल केस, वो तो बच के निकल जाएगा या निकल जाएगी, आप फंस जाओगे। ये बात मेरी खास तौर पर ध्यान रखना दर्शकों। वो बात अलग है कि आप हर किसी के लिए साइन करने वाले भी नहीं हो, ये मुझे मालूम है, लेकिन दर्शकों कोई कोई बहुत करीब आ जाता है। कभी-कभी किसी पर इतना विश्वास हो जाता है जो स्वयं से भी ज्यादा। वहां पर ज्यादा सचेत रहना है, क्योंकि नॉर्मली देखिए ना दर्शकों, आपका पैसा आज तक किसी ने वापस किया? कभी नहीं किया। रो रो कर आपसे पैसा ले जाते हैं आपके सगे संबंधी, आपसे सहायता ले जाते हैं आपके सगे संबंधी, और पीठ पीछे भी कौन बोलते हैं? आपके सगे संबंधी। तो इसलिए कभी-कभी इतना अलर्ट रहने वाला व्यक्ति, इतना मैच्योर और समझदार व्यक्ति जो बारहवें घर के शनि का अनुभव ले चुके हैं, उनसे भी गलतियां हो जाती हैं, और छोटी मोटी नहीं, बहुत बड़ी गलती। इसलिए कह रहा हूं, कहीं ये गलती फिर आपको मजबूरी में ना फंसा दे और आपके मान सम्मान पर एक ऐसा दाग ना लग जाए जहां आप क्लैरिफाई भी नहीं कर पाओगे कि भाई हमने तो हेल्प करी थी। लोग कहेंगे कि शायद आप अंधे हो गए थे। पर दर्शकों, मैं समझता हूं ऐसी स्थितियों में फंसने से अच्छा है ना बोल दीजिए, वो ज्यादा अच्छा रहेगा, चाहे संबंध टूट जाए, क्योंकि बाद में भी तो वो संबंध आपको धोखा ही देने वाला है। तो सीधा कंक्लूजन के फॉर्म पे कहूंगा, किसी के लिए सिक्योरिटी नहीं देनी है, यही सावधानी है। दर्शकों, सावधानी तो बता दी, अब एक दो रोचक बात बताऊंगा और फिर वाणी को विराम दूंगा। पहली रोचक बात वो ये है कि आप विदेश जाना पसंद करते हो, विदेश में रहना पसंद करते हो, पर विदेश से वापस आना और ज्यादा पसंद करते हो। क्यों भाई? आपका ये मानना है कि अगर आपने यानी स्वयं ने कोई सक्सेस करी तो जिस समाज में पैदा हुए उन्हें दिखना तो चाहिए, उन्हें पता तो होना चाहिए। कहीं दूर दराज जाकर तरक्की करी तो पता किसे लगा, अब है तो दिखाने में मजा तो आता है, ऐसा विश्वास करते हो, इसीलिए विदेश में जाने के बावजूद भी अपने देश से इतना जुड़े रहते हो। और आजकल तो बहुत जरिए बन गए सोशल नेटवर्किंग के, इसलिए वहां पर छोटे-छोटे कामों के बहाने यहाँ रिश्तेदारों को दिखाते रहते हो कि आपका घर कैसा है, आप कहाँ घूमते हो, आप कहाँ कार्य करते हो। और ये बहुत रोचक बात है, मुझे बहुत पसंद आती है आप बारहवें घर के शनि वालों की। अच्छा, जैसे कि मैंने थंबनेल में लिखा है कि आपको समझना आसान ही नहीं नामुमकिन है, यानी मुश्किल ही नहीं नामुमकिन। उसकी एक बात तो मैं बता चुका हूं कि आपको अपनी कंपनी पसंद है। दूसरी बात बता चुका हूं कि आप सीक्रेटली एनालिसिस करते हैं। तीसरी बात बता चुका हूं कि अगर कोई आपको बेवकूफ समझे तो मेरी नजरों में उससे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं। और चौथी और महत्वपूर्ण बात दर्शकों आपकी ये है कि आप पर्सनल नेचर में सबके साथ अलग-अलग हैं।
व्यक्तिगत तौर पर अलग, समाज में अलग, सामाजिक दिखावे में अलग, मित्रों में भी किसी मित्र के साथ ऐसा व्यवहार, किसी के साथ वैसा व्यवहार, संतान के साथ अलग, जीवन साथी के साथ अलग। अगर कोई घर पे मेहमान आ जाए वो आपका अलग चरित्र और व्यक्तित्व देखेगा। ऑफिस में काम करने वालों के साथ अलग, जिनसे प्यार करते हो अलग, पड़ोसियों के साथ अलग, और वो जो रिश्तेदार मिले थे ना हमें गिफ्ट में, उनके साथ अलग। अब जिस व्यक्ति के अंदर इतना कुछ अलग है तो आप ही बताइए दर्शकों, क्या उसको समझना आसान है? नामुमकिन के आसपास नहीं है। बताइएगा दर्शकों कमेंट बॉक्स में जरूर कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, किस तरह का आपका अनुभव रहा, पॉजिटिव नेगेटिव कैसे भी कमेंट हो, आपका स्वागत है। और हाँ, वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा और साथ के साथ औरों को भी शेयर कीजिए अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रही है तो। और चैनल सब्सक्राइब करे बिना तो मत जाइएगा दर्शकों। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।